ना सूजी, ना बेसन, ना मैदा, ना ही कोई आटा की ज़रूरत है इस नाश्ते को बनाने के लिए। बहुत ही इंस्टेंट बन के ये नाश्ता रेडी होता है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी भी ये लगता है। तो आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए, आपको भी बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। तो चलिए मैं वीडियो को स्टार्ट कर रही हूँ। तो मैं यहाँ पे थोड़ा सा कोरिएंडर लीफ ले ली हूँ, इसे मिक्सी के जार में ऐड करके साथ में ही दो हरी मिर्च, नमक और थोड़ा सा टमाटर ऐड करके ग्राइंड कर ली हूँ। और इसे मैं साइड में रखने के बाद यहाँ पे तीन मीडियम साइज़ का आलू ले ली हूँ। आप चाहें तो दो भी ले सकते हैं या फिर इससे ज़्यादा भी ले सकते हैं, आपको जितना बनाना है आप अपने हिसाब से ले लें। यहाँ पे इस आलू को मैश कर लेना है और ये आलू अच्छे से मैश हो गया है। तो अब मैं एक मीडियम साइज़ का चॉप किया हुआ ऑनियन ऐड कर रही हूँ। इसी के साथ मैं ऐड करूँगी एक से दो हरी मिर्च चॉप किया हुआ और थोड़ा सा इसमें बारीक कटा हुआ धनिया ऐड करना है और अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग यहाँ पे नमक ऐड करना है। साथ में जो हरा धनिया का मैं चटनी बनाई थी उसे ऐड करना है। दो या तीन बड़ी चम्मच यहाँ पे ऐड करना है जिससे थोड़ा सा ये आलू चटपटा बन जाए। तो ये चटनी ऐड करने के बाद इसे चला के अच्छे से मिक्स कर लेना है। और इसमें अगर आपको गुठलिया दिखता है ना आलू का तो अच्छे से मैश कर दे, क्योंकि गुठलिया रहने पे ना हमारा नाश्ता बिगड़ सकता है। तो इसे अच्छे से मैश कर लेना है। आप चाहें तो पोटैटो को ना कद्दूकस भी कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे ले ली हूँ ब्रेड। आप अपने हिसाब से ब्रेड ले ले, आपको जितना बनाना है आप अपने हिसाब से ले ले। तो मैं यहाँ पे तीन ले ली हूँ ब्रेड। आप चाहें तो ब्राउन ब्रेड भी ले सकते हैं। और आलू मैं इसके ऊपर इस तरीके से फैला के ऐड करना है। आप चाहें तो हरा चटनी जो है ना आप ब्रेड के ऊपर पहले फैला दें, उसके बाद आप ये आलू भी फैला सकते हैं। लेकिन मैं चटनी नहीं ऐड कर रही हूँ इसके ऊपर क्योंकि मैं बच्चे के लिए बना रही हूँ इसलिए। थोड़ा सा स्पून को प्रेस करते हुए अच्छे से इसे फैला लेना है आलू को और इसी तरीके से सारे ब्रेड के ऊपर इसी तरीके से लगा लेना है। ये देखिए बहुत ही मतलब इजी बन के नाश्ता रेडी हो जाता है, बिल्कुल भी झंझट नहीं है और टेस्टी तो बहुत ही ज़्यादा लगता है। तो आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको भी बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। आप चाहें तो इसका जो ब्रेड का साइड वाला पार्ट है ना उस पर लगाए आलू या फिर उसे भी छोड़ सकते हैं, आप अपने हिसाब से लगा लें अगर लगाना है तो। तो मैं यहाँ पे वाइट तिल ले ली हूँ और ये लीजिए वाइट तिल के ऊपर इस तरीके से ब्रेड को रख देना है और साइड साइड से अगर आपने पोटैटो लगाया है इसके ऊपर तो इस तरीके से इसे प्रेस करते हुए आप इस पर तिल लगा लें। और ये देखिए बहुत ही अच्छे से चिपक जाता है क्योंकि आलू गीला होता है ना, इसकी वजह से अच्छे से चिपक जाता है। और ये इसी तरीके से सारे ब्रेड को हमें कर लेना है। और ये देखिए मैं साइड में रख दे रही हूँ और सेम प्रोसेस हमें सारे ब्रेड में रखना है, सेम फॉलो करना है। और ये लीजिए यहाँ पे तीनों ब्रेड रेडी हो गया है तो मैं इसे भी साइड में करती हूँ और गैस पे चढ़ा दी हूँ पैन। और पैन में थोड़ा सा मैं ऑयल ऐड करी हूँ, आप चाहें तो बटर घी भी ऐड कर सकते हैं। और थोड़ा सा गैस का फ्लेम लो ही रखना है, ज़्यादा हाई नहीं करना है। और ये हल्का हल्का ऑयल गर्म हो गया है और फिर मैं इसके ऊपर ब्रेड ऐड कर रही हूँ और करीबन एक से डेढ़ मिनट तक लो फ्लेम पे इसे मैं पकने दूँगी ताकि थोड़ा सा ये नीचे से सिक जाए। और थोड़ा सा ये सिका भी ज़्यादा नहीं सिका है तो मैं यहाँ पे इसे पलट ले रही हूँ। यहाँ पे मैं वाइट तिल को थोड़ा रोस्ट करके ली थी, आप चाहें तो कच्चा भी ले सकते हैं, लेकिन मैं इसे थोड़ा सा रोस्ट करी थी।
रोस्ट करने से क्या होता है ना कि अगर अब ये नहीं भी पकता है ना तो पहले ही थोड़ा रोस्ट रहता है, थोड़ा सा भी पक जाता है तो टेस्ट कच्चा का नहीं आता है मतलब भुना हुआ अच्छा रहता है। तो आप अपने हिसाब से ले लें, अगर आपको रोस्ट करना है तो रोस्ट करके ले लें या फिर ऐसे भी ले सकते हैं। तो इस तेल के ऊपर मैं थोड़ा थोड़ा ऑयल ऐड कर रही हूँ और देखिए पलट के मैं दोनों तरफ़ से अच्छे से सेक लूँगी। और ये लीजिए हमारा टेस्टी सा ब्रेड नाश्ता बनके रेडी हो गया है। बहुत ही इंस्टेंट बनके ये रेडी होता है। अगर आप एक बार इस तरीके से बना लेते हैं ना, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए, आपको भी ये रेसिपी बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। तो मैं यहाँ पे इसे कटिंग कर ले रही हूँ। आप चाहें तो इसे ऐसे ही सर्व कर सकते हैं या फिर बच्चे को टिफ़िन में दे रहे हैं तो आप इस तरीके से कटिंग करके दे दें या फिर इसे चाय के साथ खाएँ या फिर शाम के नाश्ते में बहुत ही यमी लगती है। आप एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। तो मैं यहाँ पे इसे नाइफ़ की मदद से कटिंग कर ले रही हूँ। आपके पास अगर कटर है तो उससे भी कटर से भी कटिंग कर सकते हैं। कटर से क्या होता है ना कि आसानी से कट जाता है, नाइफ़ से थोड़ा सा प्रॉब्लम होता है इसे कटिंग करने में। और ये लीजिए हमारा नाश्ता बन के रेडी हो गया है, सर्व भी हो गया है। तो आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए और जब भी ट्राई कीजिए कमेंट करके बताइए कि आपको कैसा लगा। और अगर मेरे चैनल पे नए हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए।